अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, आप लोगों से मैंने बोला था कि जो आप लोगों के सवाल है मुझसे पूछ लो। काफ़ी सवाल बच्चों ने कमेंट किए थे, मेजॉरिटी के सवाल एक जैसे हैं Chapter 6 से रिलेटेड या MCQ से रिलेटेड, तो मैंने उनको कैटेगरी वाइज डिवाइड किया हुआ है। टोटल 10 क्वेश्चन है जिनको मैं डिस्कस करूंगा। चैप्टर्स का ऑप्शन मैंने इनेबल किया हुआ है, तो अगर आप चैप्टर्स पे जाओगे तो आपको आइडिया हो जाएगा। आ, मैंने क्वेश्चंस के नाम भी लिखे होंगे, जैसे क्वेश्चन नंबर 1 है, मैं अगर लिखा होगा कि इसमें क्या मैं डिस्कस करूंगा, क्वेश्चन नंबर 2 कौन सा क्वेश्चन है जो मैं डिस्कस करूंगा। तो वो चैप्टर्स में आप जाके आपका जो भी क्वेश्चन है वो भी आप देख सकते हो। सारे क्वेश्चंस अगर आप उनके जवाब सुन लो तो और अच्छा है, काफ़ी चीज़ें आप लोग सीख लोगे। एक चीज़ मैं पहले क्लियर कर दूं, यहाँ पे Important MCQs का बच्चों ने पूछा हुआ था कितने Important PDF हैं, वो सब मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ऐड किए हैं, जरा सुन लो। बहुत बच्चों ने बोला सर सेकंड ईयर के MCQ सॉल्व करवा दें, और भाई मैंने पहले सॉल्व करवाए हैं। लास्ट ईयर मैंने ढाई तीन घंटे की वीडियो बना के पूरी सेकंड ईयर के MCQs proper past papers plus अपनी तरफ से डाल के सारे MCQ सॉल्व करवाए हैं। तो वीडियो डिस्क्रिप्शन में मेंशन है, देखो। इसी तरह First Year Math के भी मैंने सॉल्व करवाए हैं, वो वीडियो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप देखो। इसी तरीके से First Year Math के रिव्यू के जो MCQs हैं वो भी मैंने सॉल्व करवाए हैं, उसकी वीडियो भी चलो मैं डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। इसी तरीके से कुछ बच्चों ने पूछा है कि सर Important Questions का पीडीएफ दे दें, तो लास्ट ईयर मैंने सेकंड ईयर का पीडीएफ दिया था, अब तो बुक फर्स्ट ईयर की चेंज हो गई है तो एक नया पीडीएफ है, वो भी मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया हुआ है। तो सेकंड ईयर और फर्स्ट ईयर दोनों मैथ के Important Questions का पीडीएफ मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन किया हुआ है। इसी तरीके से कुछ सवाल आप देखोगे उसमें आ, पास पेपर्स, पेप, सॉरी पेपर पैटर्न बच्चों को नहीं समझ आ रहा था। इस तरीके से स्ट्रेटेजी, सर कौन से चैप्टर को स्किप कर सकते हैं, तो वो भी मैंने एक वीडियो में डिस्कस किया है। फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर दोनों एक ही वीडियो मैंने डिस्कस किया हुआ है। पेपर पैटर्न और स्ट्रेटेजीज क्या रखें, पेपर की टिप्स क्या होंगी, सब मैंने आप लोगों को बताया हुआ है, तो वो वीडियो भी मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन की हुई है। सबसे पहला क्वेश्चन है जो बच्चों ने मुझसे पूछा है और वो ये क्वेश्चन है, फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर दोनों बच्चों ने सवाल पूछा है कि सर हम अगर फलाना चैप्टर स्किप कर दें, सर हम चैप्टर नंबर 1 स्किप कर दें, चैप्टर नंबर 6 कर दें, चैप्टर नंबर 5 कर दें, सेकंड ईयर में चैप्टर नंबर 2 3 कर दें। इसी तरह फर्स्ट ईयर का बच्चों ने पूछा हुआ है कि चैप्टर नंबर 9 8 को स्किप कर दें। तो ये एक ही क्वेश्चन है जो बार बार बच्चों ने पूछा हुआ है। तो मैंने एक वीडियो अपलोड की थी, वो वीडियो थी मैंने पास पेपर सॉरी पेपर पैटर्न मैंने बताया था first year second year mathematics का। उसी वीडियो में मैंने टिप्स भी डिस्कस की थी पेपर से रिलेटेड, और पेपर पैटर्न डिस्कस करने के बाद मैंने वहां पे स्ट्रेटेजीज बताई थी। और स्ट्रेटेजीज में मैंने यही बात बताई थी कि यार आप अगर टाइम कम है आपके पास तो कौन कौन से चैप्टर आप स्किप कर सकते हो। आ, पेपर पैटर्न सामने था तो मैंने बताया था कि इस चैप्टर का ये असर पड़ रहा है पेपर के ऊपर, इस चैप्टर का ये वाला असर है। तो जब आप पेपर पैटर्न समझ लोगे उसके बाद वो मैं वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा, आप लोग लाजमी उस पर जाना, आपको डिटेल में हर बात नजर आ जाएगी उसके अंदर। मैं दोबारा वो चीज़ बताऊं सेंस नहीं बनेगी, उधर तो पेपर पैटर्न सामने मैंने लिखा हुआ था, उसके बाद मैंने बताया था ये कि किस चैप्टर का सवाल किस एक्सरसाइज में आ रहा है, तो उस हिसाब से आप देखोगे कि यार किस चैप्टर को हम छोड़ेंगे तो कितना नुकसान होगा। तो वहां पे मैंने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है, वीडियो मौजूद होगी, मैं I section में भी लगा दूंगा, अभी आपको ऊपर नजर आ रही होगी, तो आप लोग उस पर क्लिक करना। फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर दोनों का मैंने एक ही वीडियो में डिस्कस किया है।
दूसरा क्वेश्चन जो है और वो सबसे ज्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है और काफी अफसोस भी हुआ मुझे इस क्वेश्चन को सुन के, आ, वो ये था कि चैप्टर नंबर 6 को सर हम स्किप कर दें या नहीं। मैं सेकंड ईयर की चैप्टर नंबर 6 की बात कर रहा हूँ, Integration की बात कर रहा हूँ। देखो सबसे पहले एक बात मेरे जहन में रख लो, मैं आप लोगों को वो एक बबल में तो नहीं रहना, रखना चाहता, वो आप लोगों की फैंटेसी वर्ल्ड की जिसमें आप लोगों का सेकंड ईयर का Exam क्लियर हो जाए, that's it, आगे का कुछ पता ही नहीं है क्या करना है आपने। तो सबसे पहले मैं आपको एक मिनट जरा Chapter 6 की अहमियत समझा दूं, उसके बाद आप लोगों के क्वेश्चन के ऊपर आ जाऊंगा। आप लोगों की पूरी कोशिश होनी चाहिए कि चैप्टर सिक्स, Chapter 6 को स्किप ना करो। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट, अगर आप मुझे बोलो ना कि दो चैप्टर बताएं, मैं बोलूंगा Chapter 6 और Chapter 4। ये वो दो चैप्टर हैं सेकंड ईयर के अंदर जिनकी इतनी इंपॉर्टेंस है, क्योंकि देखो आपने सेकंड ईयर के बाद तालीम छोड़ तो नहीं देनी ना। तो मैं यहाँ पे guess paper या सारे मशवरे आपको दे दूंगा, Chapter 6 छोड़ दो, पेपर निकल जाएगा। फायदा यह है कि सेकंड ईयर तक की प्लानिंग क्यों कर रहे हो, यूनिवर्सिटी की भी प्लानिंग करनी है आपको। तो बेस्ट तरीका तो है कि Chapter 6 को आपने स्किप नहीं करना। बिलफर्ज अगर अभी स्किप करना चाह रहे हो, पेपर अच्छा करने के आ, आपकी कोशिश है, Chapter 6 को अभी स्किप कर दो, लेकिन फिर Exam के फौरन बाद आपने Chapter 6 करना है। यूनिवर्सिटी जाने से पहले आपको Chapter 6 आना चाहिए, वरना यूनिवर्सिटी में बहुत मसला होगा, वहां पे सीखना बड़ा मुश्किल होगा, बेसिक स्ट्रांग नहीं होगी तो आगे मसला हो जाएगा। तो अगर अभी छोड़ना चाह रहे हो तो Exam के बाद लाजमी आपने करना है चैप्टर नंबर 6। अब आ जाओ, क्या Chapter 6 छोड़ सकते हैं या उसके कुछ एक्सरसाइजेज में छ-, हम छोड़ दें। देखो जो आप लोगों का Paper Pattern है ना, उसमें चैप्टर नंबर 6 के एक सवाल आता है शॉर्ट के अंदर, जो मॉडल पेपर के अंदर मौजूद है, मैं उसके मुताबिक ही बता रहा हूं, और मॉडल पेपर ही ऑलमोस्ट फॉलो होगा। तो एक सवाल शॉर्ट में आया था और दो सवाल लॉन्ग के अंदर आए थे। रही बात शॉर्ट में कौन कौन सी एक्सरसाइज आएंगी, सबसे पहले Chapter 6 अगर कुछ करना चाह रहे हो ना आप, एक तो वो बच्चे ना जो Chapter 6 करना ही नहीं चाह रहे, अब क्या बिल्कुल चैप्टर नंबर 6 के बगैर सर्वाइव कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो, क्योंकि एक शॉर्ट आएगा शॉर्ट, आ, सेक्शन नंबर बी में, वो आप स्किप कर सकते हो Chapter 6 का, और दो लॉन्ग आएंगे Chapter 6 के, और दो की चॉइस, आ, चॉइस होगी लॉन्ग के अंदर, तो आप उन दो को स्किप कर देना, बाकी पांच जो है वो आप लॉन्ग कर लोगे। तो Chapter 6 के बगैर आप 100 नंबर ले सकते हो। MCQ जो 2-3 आएंगे वो बस आप, आपको आने चाहिए। रही बात कि अगर कोई कहता है कि यार मैं कुछ एक्सरसाइज करना चाहता हूं, तो सबसे पहले अगर Chapter 6 की कुछ भी एक्सरसाइज आपने करनी है तो दो ऐसी एक्सरसाइज हैं जिसके बगैर आपका गुजारा ही नहीं है, वो है 6.1 और 6.3। 6.4 6.3 के अंदर ही आ जाएगी। अगर आप 6.3 कर लो तो 6.4 में कोई नई चीज नहीं है, तो मैं उनको एक ही शुमार कर रहा हूं। 6.3 के अंदर 6.4 आई जाती है। तो 6.1 6.3 तो लाजमी आपने करनी है अगर आप चैप्टर नंबर 6 करना चाह रहे हो, क्योंकि ये वो एक्सरसाइज है जो बेसिक है पूरी। अगर ये आपने नहीं की इसका मतलब Chapter 6 आपको समझ नहीं आएगा। तो इन दो एक्सरसाइज का फायदा क्या है कि शॉर्ट लाजमी निकलेगा इसमें से, एक शॉर्ट 6.1 6.3 से लाजमी वो दे रहे होंगे, क्योंकि जो बाकी की एक्सरसाइज है ना वो शॉर्ट के लिए इतनी फेवरेट है नहीं। बन सकते हैं क्वेश्चन 6.10 11 का भी शॉर्ट में आ सकता है, लेकिन मैक्सिमम चांसेस है कि शॉर्ट में 6.1 6.3 लाजमी आएगी। और ये वो दो एक्सरसाइज है जो Chapter 6 के लिए समझना जरूरी है। आप डायरेक्ट 6.10 11 करोगे फंस जाओगे, मजा नहीं आएगा। एटलीस्ट 6.1 तो लाजमी है, और 6.3 में बहुत से फंक्शन है जो कि आगे आप लोगों को बहुत काम आएगी, तो 6.1 6.3 करो। बात रही लॉन्ग की, लॉन्ग में कौन सी आएगी? लॉन्ग में 6.5 तो लाजमी आएगी, एक सवाल 6.5 का लाजमी आएगा क्योंकि 6.5 बनी लॉन्ग के लिए। तो 6 पॉइंट अगर आप लोगों को मसला हो रहा है ना तो 6.1 कर लो, 6.3 कर लो और 6.5 कर लो, क्योंकि देखो 6.5 के बगैर, 6.3 के बगैर 6.5 नहीं कर सकते, तो तभी मैंने कहा था 6.1 6.3 बड़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद मैं रिकमेंड करूंगा 6.5 कर लो, एक लॉन्ग लाजमी आपका निकलेगा। दूसरा लॉन्ग, अब दूसरा लॉन्ग 6.7 से भी आ सकता है, दूसरा लॉन्ग 6.9 से भी आ सकता है, और मॉडल पेपर में दूसरा लॉन्ग 6.11 से आया हुआ था। हालांकि वो सवाल लॉन्ग वाला था नहीं, लेकिन उन्होंने मॉडल पेपर में दिया हुआ है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि पेपर में भी 6.11 से आएगा। 6.7 भी लॉन्ग के लिए फेवरेट है, 6.9 भी लॉन्ग के लिए फेवरेट है। 6.3 में भी ऐसे कुछ क्वेश्चन है लेकिन, अ, इतने लेवल के नहीं है। तो लॉन्ग के लिए आप ये समझ लो 6.5, 6.7 मोस्ट फेवरेट है, या 6.9 और 6.11, ये चार ही एक्सरसाइज हैं जो लॉन्ग के लिए फेवरेट होंगी, जिसमें से दो मैंने बता दिए। 6.5 से तो लाजमी आएगा। तो अब बिलफर्ज अगर आप लॉन्ग का एक सवाल अटेम्प्ट करना चाह रहे हो, आप 6.5 कर लो। 6.5 के लिए आपको 6.1 और 6.3 करनी पड़ेगी। इन तीन एक्सरसाइज से आपको फायदा क्या होगा, एक शॉर्ट और एक लॉन्ग, एक लॉन्ग आपका निकल जाएगा आराम से। लॉन्ग की ज्यादा टेंशन है ना आपको, शॉर्ट तो चलो एक की क्या इतनी इंपॉर्टेंस है। और अगर आप मजीद गुड़ डालना चाह रहे हो तो मैं कहूंगा 6.11 कर लो, क्योंकि 6.10 काफी छोटी है, वो ज्यादा शॉर्ट में आएगी, लॉन्ग में उसकी औकात नहीं है, तो 6.11 कर लो। अगर मजीद गुड़ डालना चाह रहे हो तो 6.9 कर सकते हो, इजी कॉन्सेप्ट है, इतना मुश्किल नहीं है। और अगर मजीद टाइम है तो 6.7 कर लो। तो ये वो एक्सरसाइज मैंने आपको स्टेप बाय स्टेप बता दी। अब आप लोगों ने अपने आप को देखना आप लोगों का लेवल क्या, अगर बिल्कुल नीचे लेवल है Chapter 6 को स्किप कर दो, थोड़ा सा ऊपर लेवल है तो जो तीन एक्सरसाइज बताई थी 6.135 उसको कर लो, थोड़ा सा और ऊपर लेवल है 6.11 6.9 कर लो, और मजीद है तो 6.7 कर लो। इस तरीके से आपने Chapter 6 में स्ट्रेटेजी बनानी है। अच्छा, एक और सवाल था कि Chapter 6 कंपलसरी है, Chapter 6 कंपलसरी नहीं है। इस दफा मॉडल पेपर में कोई भी सवाल आपका कंपलसरी नहीं है। अब अगर मॉडल पेपर में नहीं है तो पेपर में नहीं आएगा। अब ये नहीं अगर पेपर में आ गया तो मुझे नहीं पकड़ना, मैं तो मॉडल पेपर के हिसाब से बताऊंगा ना आपको। तो मॉडल पेपर में, और जहां तक मैंने टीचर से बात की उन्होंने ये बताया कि कंपलसरी कोई भी क्वेश्चन नहीं है, ना फर्स्ट ईयर में ना सेकंड ईयर के अंदर। इसी तरह सवाल है Integration लॉन्ग में किधर से आ सकती है, वो तो चलो मैंने बता दिए। अच्छा, एक आखिरी चीज थी, अ, Integration के क्वेश्चंस को आइडेंटिफाई कैसे करना है। मैं थो-, थोड़ी सी तो बात आपको बता दूंगा, लेकिन बच्चों ज्यादा बात आपको उसी वक्त समझ आएगी जब Chapter 6 आप लोग समझोगे। Chapter 6 के अंदर देखो मेनली टेक्निक क्या है 6.1 में। अब देखो ये डिपेंड करता है आपने किस टीचर से पढ़ा है। मैं अपनी बात बता रहा हूं, जिन्होंने मुझसे पढ़ा है तो मैं उनका आइडिया आपको दे देता हूं। 6.1 में आप पावर रूल लगाते हो और एक एल एन वाला फॉर्मूला होता है, ये दो 6.1 के अंदर थी। 6.3 के अंदर अगर आप देखो तो पावर रूल था, एल एन था, और कहीं कहीं पे मुश्किल में आपने you substitution की थी। और उसके बाद तो फॉर्मूले थे ना ट्रिग्नोमेट्री, एक्सपोनेंशियल, वो टेक्निक नहीं आएगी, वो तो चलो फंक्शन है, उनको डिफरेंट इंटीग्रेट कैसे करना है, मैं टेक्निक्स की भी बात कर रहा हूं। तो अगर मेनली मैं डिवाइड करूं ना तो 6-7 टेक्निक्स है Integration के अंदर, उसके बाद मैं बताऊंगा पहचानोगे कैसे। 6.1 और 3 के अंदर दो टेक्निक थी, पावर रूल, एल एन रूल, और तीसरी आप कह लो you substitution वाली, क्योंकि कितने क्वेश्चंस पे जब फंस जाते हैं तो you substitution बड़ी इंपॉर्टेंट है।
अब इसकी भी डिटेल है यार, कुछ टीचर हर सवाल को you substitution से करवा रहे होते हैं। अब मैं उसकी डिटेल में अब नहीं जाना चाह रहा, तभी मैंने कहा था Chapter 6 देख लो तो अच्छा समझ आएगा आपको। लेकिन मैं उसी वक्त you substitution करवाता हूँ जब बच्चे मुश्किल में फंस जाते हैं या सवाल मुश्किल होता है, तभी हम वो करते हैं। तो पावर रूल, एल एन और you substitution. उसके बाद 6.5 में आपने पढ़ी है ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन, ये चौथी टेक्निक है। पांचवी टेक्निक, अच्छा 6.6 भी है, आ, 6.6 कंप्लीटिंग स्क्वायर की है, उसका सवाल लॉन्ग में आने के चांसेस कम है, लेकिन कोई ऐसा सवाल आ सकता है जो लॉन्ग के अंदर बन सकता है। फॉर एग्जांपल 6.5 के अंदर आप डायरेक्ट ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन अप्लाई करते हो, जबकि 6.6 में आप पहले कंप्लीटिंग स्क्वायर करते हो फिर ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन अप्लाई करते हो। तो मे बी वो थोड़ा 6.6 का अपनी तरफ से कोई सवाल बना के आपको दे सकते हैं लॉन्ग के अंदर, कि जिसमें पहले कंप्लीटिंग स्क्वायर करनी पड़े फिर ट्रिग्नोमेट्रिक सब्स्टिट्यूशन हो। तो 6.6 में बस एक सवाल ही आप लोग ट्राई कर लो ना, कंप्लीटिंग स्क्वायर वाला एक सवाल आप कर लो, उसमें कंप्लीटिंग स्क्वायर की हुई है, उसके बाद तो 6.5 वाला काम है, तो आपको 6.6 भी समझ आ जाएगी, तो मे भी उसका कुछ, अ, पेपर में बन सकता है, तो ये भी आप लोग जहन में रख लेना। अच्छा 6.6 में आपने क्या टेक्निक पढ़ी है कंप्लीटिंग स्क्वायर की, आ, वो एक अलग टेक्निक है, पांचवी टेक्निक कर लो। छठी टेक्निक आपने पढ़ी 6.7 के अंदर, जिसको आप कहते हैं इंटीग्रेशन बाय पार्ट, और सातवीं टेक्निक है partial fraction, integration by partial fraction 6.9 में आपको मिलेगी। आ, 6.10 11 में तो टेक्निक्स तो नहीं है, वो तो एरिया अंडर the curve है और फिर वो सॉल्यूशन और डिफरेंशियल इक्वेशन है। ये सात टेक्निक्स हैं। अब जब सवाल पेपर में आएगा ना बच्चों, दो तीन टेक्निक आप आसानी से पहचान सकते हो। भाई इंटीग्रेशन बाय पार्ट के 99% सवाल आप देखते साथ ही पहचान जाते हो, दो फंक्शन मौजूद हैं। अगर आपने 6.7 की हुई तो आपको आइडिया है। 6.9 के 99% सवाल आप पहचान लेते हो, भाई दो डिनोमिनेटर में आपको नजर आ जाएगा यार, आसानी से फैक्टर में बना लूंगा या ऑलरेडी फैक्टर गिवन होंगे, आप आसानी से समझ जाओगे 6.9 है ये। तो ये दो एक्सरसाइज की टेक्निक तो आप आसानी से समझ सकते हो। रही बात 6.5 की, 6.5 के अगर आप सवाल देखो ना, उनमें कंफ्यूजन हो सकती है कि यार 6.5 के तरीके से करना है या 6.3 में भी कुछ फॉर्मूले थे स्क्वायर रूट वाले, उनसे कर सकते हैं। उसमें ज्यादातर जब पेपर में आप लोगों के रूट वाले सवाल आएगा ना, वो भी लॉन्ग के अंदर आया तो समझ जाना 6.5 ही होगा, उसके अंदर फॉर्मूले लग के इतनी आसानी से वो देंगे नहीं आपको। तो ये जो तीन एक्सरसाइज है ना 5 7 9, इनके सवाल देख के आप पहचान सकते हो। रही बात 6.1 और 6.3 में दो टेक्निक, दो तीन टेक्निक है ना, पावर रूल, एल एन और वो, आ, you substitution वाली। अब देखो पावर और एल एन में भी फर्क होता है, बच्चे कंफ्यूज होते हैं, तो वो जब आप थ्योरी देखोगे आपको ज्यादा अच्छे तरीके से आइडिया हो जाएगा कि इनमें फर्क क्या है। कॉन्सेप्ट है ना यार, मैं यहाँ कॉन्सेप्ट 2 मिनट के अंदर थोड़ा ना दे सकता आपको। तो इस तरीके से कोई भी सवाल आएगा तो आप पहचान सकते हो। बाकी आप Chapter 6 को पढ़ोगे मजीद तो आपको मजीद चीजें सीखोगे। तीसरा क्वेश्चन जो बच्चों ने मुझसे पूछा है वो ये था कि टारगेट पेपर मैथ का सर बता दें, किस गेस पेपर को फॉलो करें, क्या टारगेट पेपर काफी है नहीं, इसी तरह पास पेपर से तैयारी कर सकते हैं, क्या वो काफी है नहीं। अच्छा, इसी में एक सवाल, चलो ये बाद में डिस्कस करेंगे। तो ये सारे सवाल हैं जो मैं डिस्कस करूंगा। क्वेश्चन नंबर 3 है मेरा जो मैंने डिस्कस करना है। सबसे पहली बात, क्या टारगेट पेपर करना चाहिए नहीं चाहिए, क्या फायदेमंद होगा या नहीं। देखो target paper, guess paper, important paper, ये जितने भी पेपर होते हैं ना, इनके बनाने का एक ही मकसद होता है टीचर का कि यार किसी तरह पेपर लग जाए और मैं स्टूडेंट्स के दरमियान मकबूल हो जाऊं। जो रियलिटी है ये कि बनाने का मकसद ही होता है ऐसा गेस पेपर बने कि यार, और मार्केट में मशहूर है कि यार फलाने टीचर का गेस पेपर तो लगता है। मैं जिस सेंटर में पढ़ता था वहाँ मशहूर थे एक फिजिक्स के टीचर, भाई इनका गेस पेपर लगता है। उनकी टीचिंग हालांकि बहुत घटिया थी, लेकिन टीचिंग कौन देख रहा है यहाँ पे, पेपर निकल जाए वही काफ़ी है लोगों का कि पता चल जाए पेपर में क्या आएगा। और माशाल्लाह साहब ऐसे कॉन्फिडेंस से बताते हैं, मैंने पहले भी बोला था कि कराची के हर सेंटर में कोई ना कोई एक टीचर होगा जो बोर्ड का पेपर बना रहा है। कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा होता है इनका कि यार हमें तो पता ही आएगा सवाल। तो टारगेट पेपर बनाया इसलिए जाता है कि लग जाए, और बनाते किस तरीके से, पास पेपर्स, that's it. कोई ऐसा नहीं किसी को पता नहीं चलता कि भाई कि पेपर में क्या आने वाला सवाल। पास्ट ट्वेल्व ईयर्स आप उठाओ, जो क्वेश्चन आ चुके हैं वो डाल दो, सिमिलर क्वेश्चन जो हैं वो आप गेस पेपर के अंदर डाल दो। ये एक शॉर्ट गेस पेपर है, थोड़ा सा लंबा गेस पेपर बनाना चाह रहे हो तो जो आपको लग रहा है कि यार ये अच्छे क्वेश्चन हैं, ये आ सकते हैं, उनको भी डाल दो। तो इस तरीके से आप गेस पेपर बना रहे होते हो। अब काफी है नहीं भाई, सिंपल सी बात है, गेस पेपर हंड्रेड परसेंट भी लग सकता है, फिफ्टी परसेंट भी लग सकता है, सिक्सटी परसेंट भी लग सकता है। मेजोरिटी जो गेस पेपर होते हैं सेवेंटी एट्टी परसेंट लग जाते हैं, क्योंकि आप लोगों का जो सिंध बोर्ड में पेपर आता है वो सेवेंटी एट्टी परसेंट पास पेपर वाला होता है। तीन चार ऐसे क्वेश्चंस होते हैं, चार पांच ऐसे क्वेश्चन नजर आ जाएंगे जो पास पेपर से हट के आए हैं। अभी आपकी किस्मत है, अगर सारे क्वेश्चन पास पेपर वाले आ गए तो गेस पेपर लग जाएगा, नहीं आए तो आप फंस जाओगे। तो अब ये मैं नहीं बता सकता अच्छा किस टीचर का गेस पेपर लें, भाई ले लो आपके सेंटर में कोई जो मशहूर टीचर होगा उसका ले लो गेस पेपर। ज्यादातर टीचर के सबके गेस पेपर सेम ही होते हैं, मुझे नहीं पता क्योंकि गेस पेपर में बहुत बड़ी ऑडियंस है माशाल्लाह, हर टीचर का गेस पेपर होता है। मैं नहीं बनाता ये फालतू काम, मुझे नहीं पसंद कि मैं गेस पेपर बैठ के बनाऊं। मैंने Important Questions का बनाया, वो आगे सवाल आएगा वो मैं आपको बता दूंगा उसमें। तो किसी का भी गेस पेपर फॉलो कर लो, मैंने बताया सबका एक ही सब होता है कि यार पास पेपर से वो डाल रहे होते हैं। और एक दो दफा मैं पहले भी एग्जांपल दी, तीन चार साल पहले ऐसे सवाल आए थे चैप्टर नंबर थ्री सेकंड ईयर से, जो किसी गेस पेपर में नहीं हुआ करते थे, पहले दूसरा क्वेश्चन जो है, लेकिन वो तीन चार साल के अंदर देखना कहीं आया था वो क्वेश्चन। तो जरूरी नहीं गेस पेपर में जो आया है इसका मतलब उसके बगैर नहीं आ सकता, उसके बगैर पेपर में आते हैं, तो लग भी सकता है, नहीं भी लग सकता। लेकिन मैं एक रिकमेंड करूंगा, गेस पेपर जब आप लोग करते हो ना तो हर चैप्टर के कुछ ना कुछ क्वेश्चन लिखे हुए होते हैं। नुकसान ये होता है कि हर एक्सरसाइज को जब करोगे, बेशक आप उस एक्सरसाइज के तीन चार क्वेश्चन कर रहे हो, लेकिन उसका नुकसान ये होगा कि यार उन तीन चार क्वेश्चंस में एक नया टॉपिक होगा, फिर नई एक्सरसाइज में एक नया टॉपिक होगा। इस तरह करते करते अगर आप पूरा सिलेबस कर रहे हो, हर चैप्टर कर रहे हो, लेकिन सेलेक्टिव क्वेश्चंस कर रहे हो, तो आपके पास बहुत ज्यादा टॉपिक्स होंगे, वो आपके जहन से निकल जाएंगे। तो मेरे नजदीक बेस्ट टेक्निक क्या होती है, टारगेट पेपर को छोड़ो, बेस्ट टेक्निक क्या है कि आप सेलेक्टिव चैप्टर्स करो। फॉर एग्जाम्पल आपको अगर सेकंड ईयर है, सेकंड ईयर में नौ चैप्टर है, किसने कहा नौ चैप्टर करो, टाइम कम है, पांच चैप्टर कर लो, चैप्टर नंबर वन से लेके फाइव तक करो। जो मैंने वीडियो रिकमेंड की थी ना पेपर पैटर्न वाली, उसको देखना दोबारा जाके, वन से लेके फाइव चैप्टर करो, आराम से पेपर में सत्तर नंबर निकल जाएंगे आपके। सेकंड फर्स्ट ईयर की अगर आप बात करो न्यू बुक की, तो आप आ, मैंने वो पेपर पैटर्न की वीडियो में स्ट्रेटेजीज बताई भी थी पूरी, उसमें देखना मैंने कुछ सिलेक्टिव चैप्टर्स बताए, मैं आपको वो चैप्टर्स कर लो, आपके आसानी से सत्तर अस्सी नंबर आ जाएंगे। तो कहने का मतलब सिलेक्टिव चैप्टर्स करो, उसका फायदा ये होगा उन सिलेक्टिव चैप्टर्स में आपके पास बहुत लिमिटेड टेक्निक्स होंगे ना। अगर मैं सेकंड ईयर के वन से लेकर फाइव चैप्टर तक कर रहा हूं तो सिक्स सेवन एट नाइन की मुझे टेक्निक पढ़नी नहीं है, तो मेरे पास सिलेक्टिव चैप्टर्स है, मैं उन पर पूरा फोकस कर सकता हूं और उनसे रिलेटेड जो भी सवाल आएगा मैं पेपर में पूरे पांच नंबर लूंगा उसमें से। तो सिलेक्टिव चैप्टर्स करो। अब उन सिलेक्टिव चैप्टर से क्वेश्चंस कहां से करोगे भाई? बेस्ट तो है कि आप बुक के सारे क्वेश्चंस कर लो, कोई फालतू क्वेश्चन उनको छोड़ दो, वो सारे कर लो। अगर टाइम कम है तो जो मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन का पीडीएफ दिया हुआ है उसमें मैंने थोड़े फालतू क्वेश्चन निकाले हुए हैं, तो जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का पीडीएफ होगा डिस्क्रिप्शन में ही मेंशन है, वो जो उन चैप्टर से वो वाले क्वेश्चंस कर लो। मजीद टाइम कम है आपके पास तो उन चैप्टर्स के जो पास पेपर के क्वेश्चंस हैं, जो पास्ट ट्वेल्व ईयर्स में उन चैप्टर्स के जो जो क्वेश्चन आ चुके हैं उनको सॉल्व कर लो। जितना कम कम करते जाओगे ना उतना आपका रिस्क बढ़ता जाएगा, लेकिन आपने देखना है कि आपका टाइम के हिसाब से आपने इसको मैनेज करना है। तो टारगेट पेपर से अच्छा ऑप्शन है कि सिलेक्टिव चैप्टर्स करके उन पे फोकस करो, आप ज्यादा अच्छा काम कर पाओगे। बाकी अगर आपको टारगेट पेपर अच्छा लगता है, मैंने बता दिया भाई हंड्रेड ज्यादातर सेवेंटी एटी परसेंट गेस पेपर लग रहे होते हैं, क्योंकि आप लोगों का पेपर आता ही इस तरीके से। अच्छा जी, और इसमें था किसका गेस पेपर बता दिया, इनफ है नहीं, मैंने बता दिया भाई लग भी सकता है नहीं भी लग सकता, रिस्क आपको होना चाहिए। टीचर बड़े कॉन्फिडेंस से बोलते हैं लगेगा, कॉन्फिडेंस नहीं आना चाहिए वैसे ये, क्योंकि आपको क्या पता लगेगा नहीं लगेगा। मैं आपको सच बता रहा हूँ लग भी सकता है या सेवेंटी एटी परसेंट लग गया, तो ये चीज़ आपके जहन में होनी चाहिए पूरी। अच्छा, एक और सवाल था कि भाई पास पेपर इनफ है, अगर हम ट्वेल्व ईयर्स हम कर लें तो उससे पेपर निकल जाएगा। अगेन जब आप ट्वेल्व ईयर करोगे इसका मतलब आप वो वाले क्वेश्चंस कर रहे हो जो ज्यादातर पास पेपर में आ रहे होते हैं, लेकिन आपकी बारी में अगर चार पांच ऐसे क्वेश्चन आ गए जो पास पेपर में कभी नहीं आए होंगे तो आप नहीं अटेम्प्ट कर पाओगे उसको। तो रिस्क होता है अगर आप पास पेपर ट्वेल्व ईयर्स कर रहे हो, अगर आपका गोल है कि यार साठ नंबर तक आ जाए, पैंसठ नंबर तक आ जाए, फिर तो सही है, पास पेपर कर लो, इतने आ जाएंगे आपके। लेकिन अगर आप गोल कर रहे हो नब्बे पे और नाइन्टी प्लस स्कोर का गोल कर रहे हो और फिर आप बोल रहे हो पास पेपर से मैं कर लूं, फिर तो सेंस ही नहीं बनती ना। आप जाहिर सी बात है शॉर्टकट तो कोई भी नहीं है, तो पास पेपर आपको पास करवा देगा या सिक्सटी सेवेंटी नंबर मैक्सिमम ले देगा, लेकिन फिर भी आप फंस जाओगे। तो एट the and करना आपको बुक ही पड़ेगी, वरना पास पेपर में फिर इतना जहन में होना चाहिए कि फुल नंबर नहीं आप ले सकते, साठ सत्तर नंबर आपके आ ही जाएंगे उसमें। चौथा सवाल जो मुझसे बच्चों ने पूछा है कि वो सेक्शन सी में फंस रहे थे कि सर फर्स्ट ईयर या सेकंड ईयर मैथ में सेक्शन नंबर सी को कैसे अटेम्प्ट करना है। सेक्शन सी अटेम्प्ट करना बड़ा मुश्किल हो गया। तो मैं फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर दोनों की बात बताया तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि, आ, कि सेक्शन नंबर सी में कौन कौन से चैप्टर्स आ रहे हैं, उनकी कौन कौन सी एक्सरसाइज आ रही है, तो आपको बेहतर आइडिया हो जाएगा। फिर मैं अपना भी मशवरा दे दूंगा थोड़ा। सबसे पहले फर्स्ट ईयर की बात की जाए तो फर्स्ट ईयर में चैप्टर नंबर टू, थ्री, सिक्स, सेवन, एट, टेन, ट्वेल्व, इन सात चैप्टर से सात क्वेश्चंस बन रहे होते हैं मॉडल पेपर में। तो चांसेस यही है कि आप लोगों के बारे में भी यही होगा, शायद एक चैप्टर को स्किप करके किसी और चैप्टर का दे दें, वरना उन्नीस बीस यही होगा पूरा। और सेकंड ईयर में चैप्टर नंबर टू, थ्री, फाइव, सिक्स के दो आते हैं, सेवन, एट, ये सा-, छह चैप्टर्स हैं, टोटल सात क्वेश्चन इसमें से बन रहे होते हैं।
अब इनके कौन कौन से एक्सरसाइज से बन रहे होते हैं? आ, अगर आप फर्स्ट ईयर में देखो चैप्टर नंबर टू में टू पॉइंट फाइव न्यू बुक के बता रहा हूँ, टू पॉइंट फाइव या ज्यादा चांसेस टू पॉइंट सिक्स हैं, टू पॉइंट सिक्स का एक सवाल आ जाएगा। चैप्टर नंबर थ्री की बात करो, थ्री पॉइंट वन से मॉडल पेपर में आया हुआ है, थ्री पॉइंट सिक्स का सवाल भी आ सकता है, क्रॉस प्रोडक्ट या कुछ सवालों को कंबाइन करके थ्री पॉइंट सिक्स से भी वो दे सकते हैं। थ्री पॉइंट वन का बहुत फेवरेट है। चैप्टर नंबर सिक्स परमुटेशन की बात करो तो यार प्रोबेबिलिटी से दे रहे होंगे सिक्स पॉइंट फोर से। चैप्टर नंबर सेवन की अगर आप बात करो तो सिक्स पॉइंट, जो सॉरी, सेवन पॉइंट थ्री है वही फेवरेट है लॉन्ग के लिए, सेवन पॉइंट वन शॉर्ट के लिए फेवरेट होती है। इसलिए चैप्टर नंबर एट की बात करो तो एट पॉइंट फोर का सवाल आ जाएगा या मे बी एट पॉइंट थ्री का आ जाएगा। एट पॉइंट टू का इतने नहीं है लॉन्ग के अंदर। चैप्टर, चैप्टर नंबर टेन की अगर बात करो, आखिरी एक्सरसाइज जो है उसमें बड़े क्वेश्चन है टेन पॉइंट फोर उसी में से आएगा। चैप्टर नंबर ट्वेल्व की बात करो ट्वेल्व पॉइंट फाइव जिसमें आप ट्रिग्नोमेट्रिक इक्वेशन को सॉल्व कर रहे हो। तो ये मैंने एक्सरसाइज आप लोगों को पूरी बता दी है। अगर आपने कुछ चैप्टर स्किप भी किया हुआ है लेकिन उसकी फलाना एक्सरसाइज कर लो ना तो लॉन्ग आपका आसानी से निकल जाएगा। तो मैंने एक्सरसाइज तक आपको बता दी, इससे ज्यादा और मैं क्या बताऊंगा। सेकेंडरी की अगर आप बात करो चैप्टर नंबर टू से आएगा, आप चैप्टर नंबर टू के अंदर टू पॉइंट टू से भी आ सकता है, टू पॉइंट फोर से भी आ सकता है, टू पॉइंट फाइव से। इवन मॉडल पेपर में टू पॉइंट थ्री का सवाल दिया हुआ है, टू पॉइंट थ्री बहुत रेयर है, आ गया तो खैर वो गए आप लोग, लेकिन ज्यादातर टू पॉइंट थ्री, टू पॉइंट फोर फाइव तो फेवरेट होती है। टू पॉइंट टू से भी बन सकता है या टू पॉइंट वन का भी एक सवाल है फोर्टीन, उससे भी बन सकता है, तो इसमें कोई एक नहीं है। इस तरह चैप्टर नंबर थ्री में थ्री पॉइंट वन, थ्री पॉइंट टू से लॉन्ग बन सकता है। थ्री पॉइंट थ्री के ऐसे चौकात नहीं, एक सवाल है आखिरी वाला, लेकिन इतना आता नहीं है, किस्मत खराब है तो आ जाएगा वो। लेकिन ज्यादातर चैप्टर नंबर थ्री में थ्री पॉइंट वन, थ्री पॉइंट टू favourite होती है लॉन्ग के लिए, उसमें भी थ्री पॉइंट टू ज्यादातर वो प्रेफर कर रहे होते हैं लॉन्ग के लिए। चैप्टर नंबर फाइव में फाइव पॉइंट थ्री का सवाल आएगा मैक्सिमम मिनिमा का। चैप्टर नंबर सिक्स में मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था, क्वेश्चन नंबर टू जो मैंने बताया था आप लोगों को, उसमें बताया था चैप्टर सिक्स की कौन कौन सी एक्सरसाइज, अ, लॉन्ग के अंदर आती हैं। चैप्टर नंबर सेवन में सेवन पॉइंट टू फेवरेट है लॉन्ग के लिए, सेवन पॉइंट वन का वैसे एक सवाल है, कुछ आ सकते हैं, लेकिन सेवन पॉइंट टू वो दे रहे होते हैं। चैप्टर नंबर एट में एट पॉइंट फोर है या एट पॉइंट थ्री तो इतना बन सकता है एट पॉइंट थ्री से भी, लेकिन एट पॉइंट फोर नॉर्मली, अ, लॉन्ग में पास्ट अगर आप हिस्ट्री देखो तो एट पॉइंट फोर से आ रहा होता है। अब मैंने आपको बता दिया कि यार किस चैप्टर, कौन कौन से चैप्टर आ रहे हैं, किस चैप्टर की कौन सी एक्सरसाइज आ रही है। अब इससे ज्यादा मैं क्या बताऊं आपको। अगर आपको सेक्शन सी में फिर भी मसला हो रहा है तो आपको चैप्टर स्किप कर दो। आपने पांच लॉन्ग करने हैं ना, तो आप वो वाले चैप्टर्स कर लो जिसमें पांच लॉन्ग आपके निकल जाएं। जैसे अगर फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर का बच्चा है, उसको चैप्टर एट मसला कर रहा है तो चैप्टर एट आप छोड़ सकते हो। ल-, शॉर्ट में दो सवाल आएंगे, लॉन्ग में एक सवाल आएगा, आप सर्वाइव कर लोगे। अगर आपको सिक्स में मसला है तो आप सिक्स को छोड़ दो, दो लॉन्ग निकल जाएंगे, पांच आप कर लोगे। तो इस तरीके से आपको तो स्ट्रेटेजी बनाओ किस तरीके से सेक्शन सी को मैं क्रैक करूं। जैसे फर्स्ट ईयर की बात करो, ट्वेल्व अगर मुश्किल लग रहा है, ट्वेल्व पॉइंट फाइव मुश्किल लगती है बच्चों को, स्किप कर सकते हो, फिर भी लॉन्ग निकल जाएंगे। चैप्टर टेन को भी स्किप कर सकते हो। अगर आपको प्रोबेबिलिटी मुश्किल लग रही है तो उसको स्किप कर दो, बाकी से पांच अटेम्प्ट कर लेना। तो अब ये खुद आप लोग अपना बैठ के बना लो। सेवन, सेवन चैप्टर मुश्किल लगा है, सेवन को स्किप कर सकते हो आप। तो स्ट्रेटेजी बना लो भाई, अब इससे ज्यादा मैं और क्या बताऊंगा, तो देख लेना, आपको खुद ही समझ आ जाएगा कि सेक्शन सी को आप किस तरह क्रैक करोगे, आसानी से हो जाएगा ये।
पांचवा क्वेश्चन मुझसे बच्चों ने पूछा सर Important MCQs बता दे Board Exam के लिए, 10 ईयर के MCQs first year second year भाई कहने करवा दें। यार मैंने लास्ट ईयर, आप लोग पता नहीं चैनल पे जाते ही नहीं हो, लास्ट ईयर मैंने फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर के MCQs डिटेल में अपलोड किया था, ढाई ढाई तीन तीन घंटे की, साढ़े तीन घंटे की वीडियोस हैं जिन पे मैंने फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के MCQs पास पेपर्स के प्लस अपनी तरफ से MCQs डाल के काफी ज्यादा MCQs मैंने करवाए हैं। तो सेकंड ईयर की वीडियो भी मौजूद है, फर्स्ट ईयर की वीडियो मौजूद है जो इस डिस्क्रिप्शन में मैंने ऐड की हुई है, आप लोग जा, जाके लाजमी उसको देखना, ठीक है। आई बटन में भी मैं लगा दूंगा साथ ताकि आप लोगों को मसला ना हो। सेकंड ईयर के MCQs पास पेपर्स के अपनी तरफ से मैंने डिटेल में पूरे समझाए हैं। इवन फर्स्ट ईयर की पुरानी बुक है। अब सवाल ये कि फर्स्ट ईयर की तो न्यू बुक आ गई, अब क्या करें भाई? फर्स्ट ईयर की न्यू बुक का मैंने Review Exercise के जो MCQs है वो भी मैंने करवा दिए, आप लोग सबसे पहले उसको करो। और जो फर्स्ट ईयर की पुरानी बुक के जो MCQs मैंने वीडियो में अपलोड किए हैं आ, तो उसको भी आप सॉल्व करो। उसमें पास पेपर के MCQs भी थे, उसमें अलग से MCQs भी थे, तो वो वीडियो आप देख लो, उसके MCQs कर लो, Review Exercise के MCQs कर लो, आराम से आपका बोर्ड के MCQs निकल जाएंगे, कोई मसला नहीं होगा आपको। तो दोनों वीडियो डिस्क्रिप्शन में मेंशन है, आप लोग जाके देखो। 10 ईयर के MCQ सारे सॉल्व हैं, प्लस एक्स्ट्रा MCQs भी हैं उसके अंदर। तो ऑलरेडी मैं MCQ सॉल्व करवा चुका हूं, दोबारा सॉल्व करवाने की तुक नहीं बनती। छठा क्वेश्चन है कि भाई फर्स्ट ईयर की न्यू बुक कैसे सॉल्व करना है, Important Question क्या है। तो भाई सबसे पहली बात, Important Question फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर के मैंने पीडीएफ बनाया था। इस Important Question का मकसद ये नहीं था कि ये वो क्वेश्चन है जो Exam में आएंगे, मैंने कोई guess paper नहीं बनाया था। ये Important Question बनाने का मकसद ये था कि हर एक्सरसाइज में कुछ फालतू क्वेश्चन होते हैं या कुछ बहुत छोटे क्वेश्चन हैं जिनका शॉर्ट या लॉन्ग से कोई ताल्लुक नहीं है, तो उन क्वेश्चंस को या कुछ फालतू क्वेश्चंस हैं उनको मैंने स्किप किया था, और जो मेन मेन सारे क्वेश्चंस थे ना उनको मैंने Important Question में डाला है। That's why बच्चे इंपॉर्टेंट का नाम सुन के समझते हैं छोटा होगा और वो क्वेश्चंस देखते हैं इतने ज्यादा हैं। तो ये guess paper कोई नहीं, टारगेट पेपर नहीं है जो आप लोग एक्सपेक्ट कर रहे हो। तो ये Important Questions का मकसद मैंने बता दिया क्यों मैंने बनाया हुआ है। तो सेकंड ईयर का तो ऑलरेडी मैंने बनाया हुआ है, वो भी मैं डिस्क्रिप्शन में ऐड कर दूंगा, और जो फर्स्ट ईयर का मैंने बनाया हुआ है आ, वो भी डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, आप जाके देख लेना। हर एक्सरसाइज में से जो फालतू क्वेश्चंस थे उनको मैंने स्किप करके जो अच्छे सारे क्वेश्चंस हैं, जो प्रॉपर 80-90% जो 80% जो आपके एक्सरसाइज के क्वेश्चंस हैं वो उसमें आए हुए होते हैं, बाकी जो फालतू हैं मैंने स्किप किए हैं, तो जाके आप लोग देख लो। रही बात कि फर्स्ट ईयर की बुक करनी कैसे है, भाई फर्स्ट ईयर की बुक मैंने पूरी अपलोड कर दी है, मुश्किल बुक है, अगर मसला हो रहा है तो चैप्टर्स को स्किप कर सकते हो, एटलीस्ट Board Exam आपका निकल जाए। लेकिन फर्स्ट ईयर की बुक स्किप ना करो यार, इतनी काम की बुक है और मैंने डिटेल में पूरी करवाई हुई है, अभी मौका ना मिले एटलीस्ट बाद में कर लेना, क्योंकि नेक्स्ट टाइम सेकंड ईयर की बुक भी चेंज होगी, अगर इसके कॉन्सेप्ट नहीं आते तो सेकंड ईयर में क्या करोगे, फिर जाके उसकी बुक में फंस जाओगे। तो लाजमी करो, बहुत फायदा आप लोगों को आगे जाके बहुत काम आएगी आपकी ये। तो अगर फिर भी मसला हो रहा है तो कुछ चैप्टर को स्किप कर दो जो मसला करना है आपको चैप्टर्स। अब वो कैसे स्किप करोगे, अगेन वो मैंने Paper Pattern में आप लोगों को बताया था, वहां जाके आप लोग देख लेना तो आप लोगों को पता चल जाएगा। वहां मैंने बताया हुआ है किस किस चैप्टर को स्किप करने से पेपर पे कोई असर नहीं पड़ेगा आपका, तो चैप्टर स्किप करके सॉल्व कर लो। और कोई टेक्निक नहीं है और कोई मैं आपको ईजी हल नहीं बता सकता जिसको आप अप्लाई करके आसानी से फर्स्ट ईयर की न्यू बुक सीख लोगे। काफ़ी अच्छी बुक है और काफ़ी टाइम लगता है सीखने में, बच्चों वाली चीज़ नहीं है इतनी।
सातवां क्वेश्चन है कि sir Second Year Math (New Book) course आप कब करवाएंगे? देखो नेक्स्ट ईयर सेकंड ईयर की न्यू बुक आएगी और काफ़ी टफ बुक है, बहुत टफ बुक है एज कंपेयर टू उसमें वो जो पुरानी बुक थी उससे बहुत टफ है, क्योंकि इसमें वो वो कॉन्सेप्ट हैं जो आप यूनिवर्सिटी के फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर में पढ़ रहे होते हो। ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट हैं, ऐसे ऐसे कॉन्सेप्ट हैं जो हम यूनिवर्सिटी में पढ़ते थे वो उन्होंने सेकंड ईयर की बुक में डाले हैं। अब ये कोर्स कब अपलोड होगा भाई, ये कभी एक्सपेक्ट नहीं करना कि मैं कोर्स साल के शुरू में आप कर दूंगा। हर चीज़ फ्री में नहीं होती कि आप मतलब, अ, जो भी चीज़ आई है बस फ्री में सर अपलोड कर दें आप। बाकी दुनिया की चीज़ों के लिए आप सारे पैसे खर्च करने के लिए तैयार हो जाते हो, जब एजुकेशन की बात आती है या बस फ्री में मिल जाए हर चीज़ हमें। इतनी टफ बुक, इतनी मेहनत, तो ये जहन में बना लो कि हर चीज़ फ्री नहीं होती। तो मे बी मैं साल के एंड पे जब पेपर से पहले दो तीन महीने पहले अपलोड करूं, आ, या शायद मैं ने-, आ, इस साल ना करूं, नेक्स्ट ईयर करूं, ये डिपेंड करेगा, वो मैं देख लूंगा किस क्या सिचुएशन है। लेकिन एक चीज़ जहन में रखो, ऑनलाइन क्लासेस में मैंने सेकेंडरी की न्यू बुक पढ़ानी है, तो थोड़ी सी इन्वेस्टमेंट कर लेना और उसको बुक को समझ लेना। ऑनलाइन क्लासेस में बड़ा अच्छा माहौल मैंने बनाया हुआ होता है, हर चीज़ फ्री पे नहीं जाओ ना कि यूट्यूब पे हर चीज़ फ्री में अपलोड हो जाए। आठवां क्वेश्चन है भाई कि फर्स्ट ईयर की मैथ की सप्ली आई हुई है सर, प्रिपरेशन कहाँ से करें? देखो जो फर्स्ट ईयर की मैथ की सप्ली है ना, उसमें पुरानी बुक से आएगा, जो सप्ली है और जो इंप्रूवमेंट है आ, फर्स्ट ईयर मैथ की वो पुरानी बुक से आएगी, न्यू बुक से नहीं आएगी। तो जो सप्ली और इंप्रूवमेंट के बच्चे हैं वो पुरानी बुक को ही, आ, प्रिपेयर करें। अब रही बात जो सप्ली वाले बच्चे होते हैं उनका मेन फोकस ये होता है कि पास हो जाएं, साठ सत्तर अस्सी नंबर आ जाएं। हंड्रेड वाले बहुत कम ही होते हैं, हंड्रेड वाले हैं तो भाई मैं रिकमेंड करूंगा कर लो, पूरी बुक हो जाएगा इंशाल्लाह, या कुछ चैप्टर भी स्किप कर सकते हो। आ, लेकिन मैं भी उन बच्चों को टारगेट कर रहा हूँ जो साठ सत्तर अस्सी नंबर लेना चाह रहे हैं। तो भाई फर्स्ट ईयर की जो पुरानी बुक थी उसमें अगर आप चैप्टर नंबर टू थ्री फोर कर लो ना, तो थ्री फोर से आपका एक एक लॉन्ग बन रहा होगा, एक लॉन्ग थ्री से आएगा, एक लॉन्ग फोर से आएगा, इसी तरह एक लॉन्ग आपका थर्टीन से आएगा, थर्टीन पॉइंट टू से, एक लॉन्ग आपका, एक लॉन्ग ट्वेल्व से आएगा, इसी तरह टेन से भी आ सकता है एक लॉन्ग। तो कहने का मतलब, आ, कौन कौन से चैप्टर आप करोगे, टू थ्री फोर नाइन टेन ट्वेल्व और थर्टीन। थर्टीन में थर्टीन पॉइंट टू कर लेना क्योंकि वही लॉन्ग में आ रही होती है, थर्टीन पॉइंट वन का स्किप कर देना। तो ये कितने सात चैप्टर बने, टू थ्री फोर और ट्रिग्नोमेट्री में नाइन टेन ट्वेल्व थर्टीन। ये सात चैप्टर्स अगर आपने कर लिए ना, इसमें भी अगर आपको मजीद मसला हो रहा है तो चैप्टर नंबर थर्टीन को स्किप कर सकते हो, एक लॉन्ग आपका हटेगा, फिर भी जो, जो, जो छह चैप्टर है ना उसमें से आसानी से आपके पास आठ नंबर आ सकते हैं। तो वैसे सात चैप्टर्स हैं, अगर आप टोटल थर्टीन चैप्टर थे फर्स्ट ईयर की बुक में, छह को आप स्किप कर दो, इन सात चैप्टर्स को अगर आपने सही तरीके से कर लिया, मैं गारंटी दे रहा हूं आपके पेपर में सत्तर से अस्सी नंबर आ सकते हैं। इन सात चैप्टर में से पेपर में अस्सी मार्क्स का बनता है टोटल पेपर, तो अगर आपने हल्की फुल्की मिस्टेक भी कर दी तो सत्तर नंबर आपके आसानी से आ सकते हैं इन सात चैप्टर में से। अब इनको करना किस तरीके से, वही जो मैंने Important Questions का पीडीएफ दिया था वो लास्ट ईयर अगर आपको याद हो तो फर्स्ट ईयर की पुरानी बुक का मैंने पीडीएफ दिया हुआ है, वो अगर मुझे मौका मिला तो मैं ऐड कर दूंगा। वो फर्स्ट ईयर मैथ पुरानी बुक का जो Important Questions का पीडीएफ था, तो वो जो Important Questions है वो आप कर लेना। उसमें अगर ज़्यादा टाइम है तो बुक कर लो या Important Questions कर लो, या फिर वही अगर मजीद कम टाइम है तो पास पेपर्स में जो क्वेश्चंस आ चुके हैं उन चैप्टर से वो आप कर लो। इस तरीके से आप प्रिपेयर करोगे।
एक और हल भी है, मैंने सप्ली का आ, अभी कोर्स करवाया था मैथ का। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हो तो आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर लेना। फुल फीस तो मैं आपसे नहीं लूंगा क्योंकि लेक्चर मेरे पास पड़े हुए हैं, क्लासेस तो हमारी खत्म हो गई हैं। फुल फीस नहीं होगी, आपसे कम ही फीस होगी, आधी फीस मैं कर दूंगा, तो आप लोग वो परचेज कर सकते हो। उसमें मैंने पूरे ये सब चैप्टर जो हैं ये शॉर्ट शॉर्ट मैंने करवाए हुए हैं, तो ये भी आपके पास ऑप्शन है। उसके बाद एक और क्वेश्चन था, नाइन्थ क्वेश्चन है कि इस past paper necessary to solve, ये मैंने अपनी इंग्लिश में लिखा हुआ है, क्या पास पेपर जरूरी है सॉल्व करने के लिए? मैं रिकमेंड करूंगा जब आप पेपर की पूरी तैयारी कर रहे हो, इवन आप ऐसे बच्चे हो जिसने पेपर में सारे सवाल सॉल्व, बुक के सारे सवाल सॉल्व कर लिए हैं, अब Exam आने वाला है, Exam से एक दो दिन पहले जब आपका पेपर है, मैं लाजमी रिकमेंड करूंगा लास्ट फाइव ईयर सॉल्व कर लो, क्योंकि फाइव ईयर सॉल्व जब करोगे ना तो आपके पास सारे क्वेश्चन डिफरेंट चैप्टर से आए हुए होते हैं, वो एक अलग प्रेशर होता है, वो अलग होता है कि इस सवाल को किया फिर अलग कॉन्सेप्ट में आना है, फिर अलग चैप्टर के क्वेश्चन में आना है। तो लाजमी आपने थ्री टू फाइव ईयर्स लाजमी सॉल्व करने हैं। प्रैक्टिस की बात कर रहा हूं अभी मैं कि यार जब आपकी पूरी बुक हो जाए आपने पास पेपर्स लाजमी सॉल्व करने हैं। कम टाइम है तो एटलीस्ट जो लास्ट थ्री ईयर्स हैं उनको लाजमी आप सॉल्व करोगे। क्वेश्चन लिखना अपने पास, पूरा अटेम्प्ट करना, बाकायदा पेपर जैसे ओरिजिनल आप समझ लो कि आप Exam में बैठे हुए हो, कि प्रैक्टिस आपकी बड़ी अच्छी होगी। और वैसे मैं रिकमेंड करूंगा भाई बुक पूरी जब आपने कर ली है, आप जरा अपने सिंध बोर्ड को समझो। सिंध बोर्ड वाले पास पेपर से मुता, पास पेपर के मुताबिक पेपर देते हैं, तो ये तो बेवकूफ़ी है कि आपने बुक कर ली और जो पास पेपर के Important Questions हैं वो आपने किए ही नहीं है। तो बुक करने के बाद मैं लाजमी रिकमेंड रिकमेंड करूंगा कि पास पेपर्स आप करो, लास्ट टेन टू ट्वेल्व ईयर्स करो, इससे पहले नहीं जाना आपने पैदाइश के ज़माने में कि बीस पच्चीस साल सॉल्व कर रहे हो, बुक चेंज थी, सौ मसले थे उस वक्त। तो आपने ट्वेल्व ईयर्स मैक्सिमम दो हज़ार नौ दो हज़ार दस के बाद से जो भी पास पेपर्स हैं उनको सॉल्व करो, आपकी प्रैक्टिस मजीद अच्छी होगी। और जो Important Questions हैं जो Exam में फेवरेट हैं जो आते रहते हैं थोड़ा, उनकी प्रैक्टिस भी मजीद आपकी अच्छी हो जाएगी। तो लाजमी बुक पूरी सॉल्व करने के बाद पास पेपर्स करो अपनी प्रिपरेशन को अच्छा करने के लिए, इसको इग्नोर मत करो। और लास्ट थ्री इयर्स तो आपने लाजमी सॉल्व करने हैं ताकि आपको एक पता चल जाए कि पेपर पैटर्न थोड़ा चेंज था, मुझे पता है पैटर्न थोड़ा डिफरेंट हुआ करता था, लेकिन एटलीस्ट आपको प्रैक्टिस हो जाएगी यार कि सब क्वेश्चंस को आपने किस तरीके से अटेम्प्ट करना है। तो लास्ट थ्री इयर्स तो आप लाजमी सॉल्व करो और बाकी टेन ट्वेल्व ईयर्स कर लो, बहुत अच्छी प्रैक्टिस होगी। और आखिरी क्वेश्चन है वो ई कैट से रिलेटेड था, उसको भी मैंने यहाँ पे डाला है। डिफरेंट बच्चों ने सवाल पूछे थे। सबसे पहले पूछा हुआ था ई कैट की क्लासेस कब से हैं। बच्चों आप लोगों का जो फर्स्ट ईयर कराची बोर्ड जो है, sorry second year Karachi board जो है, इनके Exam उन्नीस जून को मेरे ख्याल में खत्म हो रहे हैं। तो बीस जून को मैं कोर्स स्टार्ट कर रहा हूँ। बीस जून को कोर्स स्टार्ट होगा, वो तकरीबन दो महीने या पौने दो महीने का वो कोर्स होगा। वो कोर्स बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। उसकी वजह है कि जो पाँच छः साल मुझे मैथ में हो गए और जो मैंने अपनी ज़िंदगी पूरी मैथ के ऊपर लगा दी है, जो लोग पंद्रह बीस साल आहिस्ता आहिस्ता करके सीखते हैं, वो मैंने पाँच छः सालों में किताबी कीड़ा बन के प्रॉपर सीखा हुआ है। तो इसके बाद इंशाल्लाह नेक्स्ट ईयर से मैं सिंध बोर्ड से निकल जाऊंगा, मैं यूनिवर्सिटी की मैथ स्टार्ट कर दूंगा। तो ये वो आखिरी साल है, सारे कॉन्सेप्ट मैंने सीखे हुए हैं। अब जो आप लोगों का ई कोर्स होगा और उसको मैं रिकॉर्ड करूंगा, प्रॉपर एच डी रिकॉर्डिंग होगी, टेन एटी पी की रिकॉर्डिंग होगी। अब वो फौरन अपलोड नहीं होगी, वो एक दो साल बाद अपलोड होगी, मे बी नेक्स्ट ईयर एक साल बाद अपलोड हो। अगेन वही चीज़, हर चीज़ फ्री में नहीं आपको मिल सकती। अब आ, सवाल ये होता है राउंड वन सर आ, तो जु, जुलाई के अंदर है, फिर क्या करेंगे? तो भाई राउंड वन की मैं तैयारी नहीं करवा सकता, पॉसिबल नहीं है ना, मैं Exam में क्लास थोड़ा रखूंगा। तो मैं तैयारी करवाऊंगा राउंड टू की।
इसी के अंदर एक सवाल आएगा कि सर एनएडी में जो राउंड टू एड क्या डायरेक्ट उसमें अप्लाई कर सकते हैं? बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप राउंड वन में नहीं देना चाह रहे, मैं रिकमेंड करूंगा दे दो, आपको आइडिया हो जाएगा क्योंकि बहुत ज़्यादा पैसे नहीं होते, चार पाँच हज़ार होते हैं, किसी के लिए ये भी बहुत है मुझे पता है, लेकिन इन्वेस्टमेंट बहुत अच्छी है यार, चार साल रिग्रेट नहीं करोगे। एनएडी बहुत काम की यूनिवर्सिटी है। तो राउंड वन में अगर दे दो बहुत अच्छी बात है, प्रैक्टिस आपकी हो जाएगी यार, किस तरीके से अटेम्प्ट करना है, प्रेशर आपको समझ आ जाएगा उसका। उसके बाद आ, अगर राउंड वन आप कहते हो फिर भी यार मुझे नहीं देना, तो मैं जो तैयारी करवा रहा हूँ वो तो राउंड टू की करवाऊंगा। राउंड टू अगस्त के मिड में होगा तकरीबन, तो मैं उसी की तैयारी करवाऊंगा। पौने दो महीने या दो महीने जब भी वो होगा उस हिसाब से मैं क्लासेस डिवाइड करके तो राउंड टू की मैं तैयारी करवाऊंगा। रही बात फास्ट की, फास्ट का टेस्ट मेरे ख्याल में जुलाई के पहले वीक में, तो अगर फास्ट के लिए आप तैयारी करना चाह रहे हो फिर तो ये कोर्स इतना अच्छा नहीं है ना आपके लिए। तो फिर हम क्या करें, मैंने कोर्स अपलोड किया था ई कैट नस्ट का, लेकिन वो बहुत लेंथी बड़ा कोर्स है। अगर आप कम टाइम में कर सकते हो तो मैं आपको इंपॉर्टेंट चैप्टर्स दे के फास्ट का वो कोर्स करवा सकता हूँ। उसमें मैंने नस्ट का वो कोर्स है, काफ़ी डिटेल कोर्स है, मैं कुछ चैप्टर स्किप करवा के बाकी चैप्टर्स आप लोगों को करवा सकता हूँ। वो रिकॉर्डेड कोर्स था, वो जो इंटरेस्टेड हो वो मुझसे कॉन्टैक्ट कर लेना, वो फास्ट के लिए अलग से है, क्योंकि ये जो ऑनलाइन क्लासेस होंगी फास्ट के लिए इतनी अच्छी नहीं होंगी क्योंकि फास्ट का बहुत जल्दी है। प्लस अगर फ्री में आप करना चाह रहे हो तो सर हाशिम ज़िया जो हैं उन्होंने फास्ट के लिए बहुत इंपॉर्टेंट फास्ट और नट्स फास्ट और नस्ट के लिए काफ़ी उन्होंने कोर्स अपलोड किया हुआ है, काफ़ी वीडियोज़ आपको उनको चैनल पे मिलेंगी, फ्री मिलेंगी पूरी, तो अगर आप चाहो तो उनके चैनल पे भी देख सकते हो, काफ़ी उन्होंने अपलोड किया हुआ है कंटेंट। अच्छा, तो ये तो हो गया भाई कोर्स कब से होगा। एक और सवाल आता है कि सर ई कैट में न्यू बुक से आएगा फर्स्ट ईयर की, तो भाई आ, अगर आप एनएडी की बात करो पच्चीस MCQs मैथ के होते हैं, आप पच्चीस में से समझ लो कि दस से बारह MCQs हैं वो फर्स्ट ईयर के होंगे। अब उसमें से भी न्यू बुक का इतना इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, अगर आप पुरानी बुक आपने फर्स्ट ईयर पढ़ी हुई है ना, इतना ज्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। मे बी एक दो MCQs ऐसे आ जाएंगे जो न्यू बुक के होंगे, बाकी वो पुरानी बुक वाले कॉन्सेप्ट ही होंगे, तो इतना आपको कोई इंपैक्ट नजर नहीं आएगा। लेकिन मैं रिकमेंड ये करूंगा कि आप लाजमी ई कैट का कोर्स करो जो न्यू बुक से करवा रहे हैं ना, क्योंकि ऑब्वियसली मैं न्यू बुक और उसके मुताबिक ही करवाऊंगा हर चीज। उसका फायदा ये है कि आगे आपने टेस्ट क्लियर करने के बाद यूनिवर्सिटी में भी जाना है, तो अगर आप फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में किसी वजह की वजह किसी वजह से आपने नहीं सही पढ़ा तो एटलीस्ट ई कैट में तो सही तरीके से पढ़ लो ना, ताकि यूनिवर्सिटी में जाओ तो एटलीस्ट कॉन्सेप्ट तो आते हो। एंट्री टेस्ट क्लियर करने के बाद आगे का क्या गेम प्लान है, कुछ भी नहीं करना आगे जाके, तो आगे का भी तो सोचना है ना। जैसे मैं रिकमेंड करूंगा तैयारी कर लो, अगर आप समझते हो कि आपके बहुत अच्छे कॉन्सेप्ट है, मैंने फ्री में फर्स्ट ईयर बुक अपलोड की हुई है पूरी, चाहो तो आप फ्री में बैठ के भी देख सकते हो, कोई मसला नहीं है। लेकिन अगर चाहो तो आप कोर्स कर लोगे तो काफी फायदा हो जाएगा, तो इसलिए कर लो तो बेहतर है, वरना न्यू बुक का इतना इंपैक्ट पड़ेगा नहीं। एनएडी को क्लियर नहीं किया कि न्यू बुक से आएगा, लेकिन एक ऑब्वियस सी बात है न्यू बुक से आ भी जाए तो ऐसा बहुत बड़ा इंपैक्ट नहीं पड़ेगा। अगर आपने पुरानी बुक भी की हुई है फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर, आपका टेस्ट इंशाल्लाह हो जाएगा। फिर लिखा हुआ है अच्छा फर्स्ट ईयर पहले करें या सेकंड ईयर, यार ये आप पे डिपेंड करता है। अब ये सवाल आ, मैं क्या ही बता दूं इसमें, मैं रिकमेंड करूंगा अगर आप बोर्ड Exam के बाद हो तो फर्स्ट ईयर को पहले कर लो या सेकंड ईयर को पहले रिवाइज। फर्स्ट ईयर का फायदा ये है कि चलो कॉन्सेप्ट ट्रिग्नोमेट्री के रिवाइज हो जाएंगे। सेकंड ईयर में अगर ट्रिग्नोमेट्री का सवाल आएगा वो आपको पता ही नहीं चलेगा, आप ब्लैंक होकर बैठे हुए होगे, या कोई मैट्रिसेस का सवाल होगा या कोई इक्वेशन का सवाल होगा या कुछ सेट से रिलेटेड क्वेश्चन आए, क्योंकि वो क्वेश्चन है जो सेकंड ईयर में आ रहे होते हैं कभी, या कोई आपका बाइनोमियल का सवाल आ गया, अब फिर क्या करोगे।
इसलिए मैं रिकमेंड करूंगा फर्स्ट ईयर पहले कर लो, ठीक है। लेकिन अब कुछ लोगों को सेकंड ईयर अच्छी लगेगी कि यार Board Exam अभी भी सेकंड ईयर के दिए हैं तो सबसे पहले हम सेकंड ईयर सॉल्व कर लेंगे। ये जो टेक्निक है ना, ये आप पे डिपेंड करती है, आपको जिस तरह। अच्छा, किसी की फर्स्ट ईयर वीक होती है तो कोशिश करो फर्स्ट ईयर पे पहले वर्क करो, क्योंकि वो अगर शुरू में सेकंड ईयर करेंगे तो उसका नुकसान ये होगा कि सेकंड ईयर पे थोड़ा ज़्यादा टाइम लगा देंगे, हंसते खेलते करेंगे और फर्स्ट ईयर पे टाइम कम बचेगा। तो अगर आप समझते हो फर्स्ट ईयर आपकी वीक है तो फिर आप फर्स्ट ईयर पहले करो। वैसे भी फर्स्ट ईयर ज़्यादा फायदा देगी आपको कि कॉन्सेप्ट सबसे पहले फर्स्ट ईयर से स्टार्ट होते हैं, फिर आप सेकंड ईयर में जाते हो। मैं भी ऑनलाइन क्लासेस में यही करवाऊंगा ई कैट में कि पहले फर्स्ट ईयर ही आपकी होगी, सारे कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे, फिर हम सेकंड ईयर सॉल्व करेंगे। बाकी आप अपना प्लान भी बना सकते हो, अगर आपको किसी और चीज़ में फायदा हो रहा है सेकंड ईयर करने में तो आप कर सकते हो। उसके बाद मैंने आपको बता दिया कि अच्छा, फिर है कि ई कैट MCQs कहाँ से करें। भाई देखो, ई कैट MCQs करने का बेस्ट तरीका आपको बोर्ड से स्टार्ट होता है। बोर्ड MCQs, बोर्ड में जो आपने MCQ सॉल्व करने हैं अपने Exam के लिए, वो MCQs आपको आने चाहिए। पास पेपर्स के MCQs Board Exam के, तो ये MCQs तो आपको आने चाहिए। ये MCQs क्योंकि थोड़े ईजी होते हैं, चलो ये आपकी बेसिक बना देंगे, ये आपको आ गया। उसके बाद अब MCQs कहाँ से करें भाई, यूनिवर्सिटी के डिफरेंट पास पेपर्स होते हैं। सबसे पहले थ्योरी आपको आनी चाहिए। डायरेक्ट MCQs पे जाओगे तो बेवकूफ हो गए, समझ ही नहीं आएगा कुछ, फंस जाओगे। तो सबसे पहले थ्योरी तो आपने क्लियर करनी है। थ्योरी जब आपकी क्लियर हो जाए उसके बाद आपने MCQs पे जाना है। तो Board Exam के इजी MCQs आपने सॉल्व कर लिए, फिर आप यूनिवर्सिटीज के डिफरेंट पास पेपर्स होते हैं। अगेन सर हाशिम जिया जो हैं, आप उनसे बात कर लो जाके, वो आपको ऐसे लिंक प्रोवाइड कर देंगे। उन्होंने ड्राइव बनाई हुई है जिसमें डिफरेंट यूनिवर्सिटीज के पास पेपर, इवन गूगल पे मिल जाएंगे। लेकिन चलो उनका फायदा ये होगा, उन्होंने अरेंज करे कुछ किया हुआ होगा सिस्टम इस तरीके का वाला, कुछ ना कुछ तो होगा ना, <laughs> मैंने देखा नहीं है लेकिन वो काफी होगा उसमें। तो आप पास पेपर्स वहां से देख लो, काफी फायदा हो जाएगा आपको। तो पास पेपर्स के MCQs कर लो। फिर डिफरेंट बुक्स आती हैं, अगर आप किसी सेंटर से कर रहे हो या वैसे भी अगर आप किसी उर्दू बाजार में जाओ और उनको बोलो ई कैट की बुक चाहिए, जनरलाइज ई कैट की बुक होती है सिंध बोर्ड के सिलेबस के मुताबिक, तो उनके MCQ सॉल्व कर लो। अगर कोई ऑनलाइन आपको टीचर नजर आ रहा है वो MCQ सॉल्व करवा रहा है, उसके MCQ सॉल्व कर लो। तो कहने का मतलब MCQs आपको डिफरेंट जगहों से मिल सकते हैं। असल चीज आपने थ्योरी कर ली पहले, कॉन्सेप्ट आपको सारे आ गए, उसके बाद अब MCQ जहां से आपको मिल रहे हैं। अच्छा, अगर आप नस्ट की तैयारी कर रहे हो तो किप्स की एक बुक है, ज्यादा टीचर उस ज्यादातर सेंटर उनके MCQ को कॉपी कर रहे होते हैं, तो किप्स के MCQ सॉल्व कर लो। मुश्किल है वो, नस्ट में भी खैर इतने भी मुश्किल नहीं आते कितने, लेकिन फिर भी चलो अच्छी प्रिपरेशन हो जाएगी आपके। आप डिफरेंट कॉलेजेस सेंटर्स सेंटर्स की बुक होती है कैट की, वो अगर कहीं दोस्त से मिल गई उसके MCQ सॉल्व कर लो। तो डिफरेंट जगह MCQ सॉल्व करने की आसानी से आप सॉल्व कर सकते हो, लेकिन थ्योरी पे फोकस करो। और आखिरी सवाल था कि प्रिपेयर हम प्रिपरेशन कैसे करें एनएडी और फास्ट के लिए। देखो ये अब एक बहुत डिटेल्ड टॉपिक है। आ, फास्ट में ज़्यादातर लोग सीएस और कंप्यूटर साइंस कंप्यूटर साइंस और सॉफ्टवेयर अप्लाई कर रहे होते हैं ना, तो उसमें आप ये समझ लो I Q ten percent है और इंग्लिश ट्वेंटी परसेंट है। ये मुझे कंफर्म नहीं पता, या इंग्लिश टेन परसेंट है या I Q twenty percent है, या मोस्ट मेरे ख्याल में इंग्लिश ट्वेंटी है और I Q ten percent है।
और बेसिक मैथ जो है वो आपकी 20% होती है और जो 70, 50% जो है वो आपकी एडवांस मैथ होती है। पर ये समझ लो 70% मैथ का पोर्शन आ रहा है, बाकी 10 और 20% इंग्लिश और आईक्यू का पोर्शन है। इंग्लिश में तो खैर मैं गाइड नहीं कर सकता, आईक्यू में भी खैर मैं गाइड नहीं कर सकता। ऐसे चैनल आपको यूट्यूब में मिलेंगे जो आईक्यू की प्रिपरेशन कर रहे होते हैं, आप सर्च करो आपको मिल जाएगा। जो 70% मैथ का पोर्शन है ये कंप्यूटर साइंस और सॉफ्टवेयर में जो अप्लाई करते हैं। अगर आपने इंजीनियरिंग साइड पे अप्लाई करना है फिर फिजिक्स भी आ रहा होता है, वो आपको गूगल पे मिल जाएगा, फास्ट की वेबसाइट पे जाओगे तो आपको पता चल जाएगा कि यार कौन सा पोर्शन के कितने आ रहे हैं। तो आपको अच्छा एडवांस मैथ क्या होती है? एडवांस मैथ यही फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में जो आपने पढ़ी है, ट्रिग्नोमेट्री का पोर्शन आ जाएगा एडवांस में, अच्छा कैलकुलस का पोर्शन आ जाएगा एडवांस के अंदर, एनालिटिकल ज्योमेट्री में स्ट्रेट लाइन कॉनिक सेक्शन ये आ जाएगा, वेक्टर्स हो गए, आ, इसी तरह मैट्रिसेस के भी एडवांस के बन सकते हैं। तो ये सारे फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में एडवांस पढ़े थे। बेसिक जो आप बचपन में पढ़ते थे, लॉग का सवाल आ जाएगा, बेसिक सी इक्वेशन आ जाएंगी, अलजबरा के सवाल आ जाएंगे, ये सब बेसिक मैथ के अंदर आ जाएंगे। अगेन मैं रिकमेंड करूंगा, सर हाशिम ज़िया ने काफ़ी अपलोड किया हुआ है, और भी चैनल हैं लेकिन मेरी नज़र में सर हाशिम ज़िया ने काफ़ी मेहनत की हुई है इसके ऊपर, उन्होंने गाइडेंस भी काफ़ी दी हुई है। मेरी खैर वैसे बहुत अच्छी फील्ड नहीं है यूनिवर्सिटी की गाइडेंस, मैं थोड़ा वीक हूँ इसके अंदर, मुझसे मैथ पढ़वा लो वो आती है। तो अगर आप जाओ उनके चैनल पे आपको मजीद और भी आइडिया हो जाएगा कि फास्ट और बाकी यूनिवर्सिटीज़ के लिए कैसे तैयारी करनी है। एनईडी की अगर आप बात करें, एनईडी में तो 25 मार्क्स MCQs, 25 physics, 25 chemistry, 25 English. अगर आप कंप्यूटर साइंस पे आपने किया है तो केमिस्ट्री की जगह कंप्यूटर के आ जाएंगे। तो कहने का मतलब अगेन 25 MCQs की मैथ की कैसे प्रिपरेशन करनी है, वही फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में जो आपने पढ़ा उसी से रिलेटेड MCQs आ जाएंगे। तो आपने थ्योरी कर ली, उसके बाद फिर आप MCQs की प्रिपरेशन करोगे। मैंने पहले तरीका बता दिया किस तरीके से आपने MCQ solve करने हैं। तो बाकी डिटेल टॉपिक आप सर्च करोगे, काफ़ी ऐसे चैनल हैं जिन्होंने बताया हुआ है कि किस तरीके से आप प्रिपरेशन करोगे, बाकी यूनिवर्सिटीज भी हैं, सब उसमें गाइड किया हुआ है। तो बच्चों ये वो सब क्वेश्चन थे जो आप लोगों ने पूछे थे, I hope आप लोगों को पसंद आए होंगे। इस लेक्चर में इतना ही, अल्लाह हाफिज़।